Hello, welcome to WsCube Tech. आज की इस MATLAB की वीडियो में हम देखने वाले हैं कंटिन्यूअस सिग्नल एडिशन के बारे में, यानी कि अगर दो कंटिन्यूअस सिग्नल हो उसको ऐड करूँ तो उसका प्लॉट कैसा दिखेगा और उसी को अगर मैं सब्सट्रैक्ट कर दूँ तो उसका प्लॉट कैसा दिखेगा। तो हम एडिशन के बाद सब्सट्रैक्शन भी देखेंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि दो कंटिन्यूअस सिग्नल कौन से लेने हैं। तो हमने पहले वीडियो में देखा था, इसके जस्ट पहले वाले में, कि जो कंटिन्यूअस सिग्नल्स होते हैं वो कौन से होते हैं और नॉन कंटिन्यूअस सिग्नल यानी कि पीरियोडिक और नॉन पीरियोडिक सिग्नल कौन से होते हैं। तो उसके अंदर ये भी हमने देखा है कि कंटिन्यूअस और डिस्क्रीट सिग्नल कौन से होते हैं। कंटिन्यूअस यानी जिसकी कंटिन्यूटी मेंटेन हो, प्लॉट यूज़ करते हैं, और डिस्क्रीट सिग्नल वो होता है जिसके अंदर हमने स्टेम फंक्शन का यूज़ किया हुआ था। पीरियोडिक के अंदर क्या होता है कि सारे जो सिग्नल्स होते हैं उनका period, time period of rotation या टाइम पीरियड ऑफ साइकिल वो होता है फिक्स रहता है, और नॉन पीरियोडिक सिग्नल्स के अंदर उनका टाइम पीरियड फिक्स नहीं रहता। तो हम यहाँ पे कंटिन्यूअस सिग्नल भी ले रहे हैं, प्लस उसके साथ साथ इसका पीरियोडिक सिग्नल भी है, यानी कंटिन्यूअस पीरियोडिक सिग्नल का एडिशन लेंगे और कंटिन्यूअस पीरियोडिक सिग्नल का ही हम सब्सट्रैक्शन लेंगे। तो इसके अंदर हम चेंज कर देते हैं, कंटिन्यूअस पीरियोडिक सिग्नल का हम एडिशन इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो कंटिन्यूअस पीरियोडिक सिग्नल के अंदर हम सबसे पहले टाइम डिफाइन कर देते हैं। तो टाइम डिफाइन करने के लिए हम लेते हैं टी की वैल्यू। तो टी की वैल्यू हम ले लेते हैं टी इक्वल्स टू ज़ीरो से लेके zero point zero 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 one का डिफरेंस है और ज़ीरो पॉइंट वन तक। तो चलिए हमने टी डिफाइन कर दिया। अब हम इसके अंदर सबसे पहले पहला सिग्नल ले रहे हैं कि हमारे पास पीरियोडिक सिग्नल है, वो है हमारे पास साइनसोइडल वेव। तो हम पहले फ्रिक्वेंसी डिफाइन कर देते हैं। तो फ्रिक्वेंसी हम ले लेते हैं 50 हर्ट्ज़ के लिए, तो एफ इक्वल्स टू 50 ले लिया, क्योंकि साइनसोइडल वेव हमें कुछ ना कुछ फ्रिक्वेंसी देनी पड़ेगी, उस फ्रिक्वेंसी के हिसाब से इसका साइकिल डिसाइड होता है, यानी कि इसका जो टाइम पीरियड होगा वो वन अपॉन एफ होगा। तो वन अपॉन एफ करेंगे तो वन अपॉन फिफ्टी इसका टाइम पीरियड होगा रिपीटेशन ऑफ साइकिल्स का। तो चलिए ये तो हमारी फ्रिक्वेंसी आ गई। अब हम इसके अंदर जो सिग्नल ले रहे हैं वो इसको अज्यूम कर रहे हैं कि एक्स वन है। जो पहला सिग्नल है वो साइनसोइडल वो वेव वो हमारा एक्स वन के अंदर आएगा। तो इसके लिए हम लेते हैं sine two into pi into F into T. तो ये हमारे पास पहला कंटिन्यूअस पीरियोडिक सिग्नल जनरेट हो गया है जो एक्स वन के अंदर आ रहा है। तो हमारे पास एक्स वन के अंदर sine two pi F T आ गया। सिमिलरली इसी के अंदर हम ले लेते हैं एक्स टू। एक्स टू के अंदर हम क्या लेंगे कि दूसरा पीरियोडिक सिग्नल लेंगे, दूसरा कंटिन्यूअस पीरियोडिक सिग्नल। तो साइन के अलावा हम ले लेते हैं कोसाइन, वो भी हमारे पास पीरियोडिक सिग्नल है। तो cos two into pi into F into T. तो ये हमारे पास साइन और कॉस एक्स वन और एक्स टू के अंदर आ चुके हैं। यहाँ पे सेमीकोलन लगाना है, फिर एंटर करना है। अब हमें इसको प्लॉट करना है अलग अलग और उसके बाद इसका एडिशन देखना है। तो एडिशन करने के लिए हमारे पास ज़्यादा कुछ।
कॉम्प्लेक्सिटी नहीं होगी क्योंकि हम डायरेक्टली एक्स थ्री ले लेते हैं। एक्स थ्री के अंदर हम प्लॉट करेंगे x one plus x two का एडिशन। तो एक्स थ्री के अंदर हम लेंगे x one plus x two, तो ये हमने ऐड कर दिया है। तो अब हम इसको ग्राफिकली देखेंगे तो ग्राफिकली देखने के लिए हमें सबप्लॉट कमांड का यूज़ लेना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए सी ओ एस कॉस लिखना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबप्लॉट कमांड का यूज़ करेंगे। तो सबप्लॉट हमें तीन चीज़ें प्लॉट करनी है। तो तीन चीज़ प्लॉट करने के लिए हम यहाँ पे एक ही कॉलम के अंदर शो करना है, तो यहाँ तीन रो लेंगे, एक कॉलम लेंगे और पहले पोजीशन पे प्लॉट कर रहे हैं। हम जो प्लॉट कर रहे हैं वो हमारा होगा पहला साइनोसॉइडल कंटिन्यूअस वेव सिग्नल। तो हम यहाँ पे ले रहे हैं प्लॉट टी के रेस्पेक्ट में हमें एक्स वन प्लॉट करना है क्योंकि हमारे पास ये साइनोसॉइडल सिग्नल है, और हम इसके अंदर एक्स लेबल दे देते हैं ताकि हमें पता रहे। एक्स लेबल हम दे देते हैं टाइम एक्सिस, ये टाइम जस्ट लिख देते हैं। उसके बाद वाई के अंदर, वाई के अंदर हम देते हैं, ये हमारे पास साइन साइन वेव फंक्शन है, तो हम लिख देते हैं साइन फंक्शन या साइन वेव लिख देते हैं। तो हमने साइन वेव लिख दिया और जो टाइटल दिया है वो टाइटल हम दे सकते हैं इसको कंटिन्यूअस साइनोसॉइडल वेव, या फिर जस्ट अभी हम कंटिन्यूअस सिग्नल दे देते हैं। Continuous signal just short form में लिख रहा हूँ मैं अभी रिप्रेजेंटेशन के लिए कि ये कंटिन्यूअस सिग्नल है और कौन सा सिग्नल है तो वो भी दे देते हैं साइन सिग्नल। तो ये हमारा फर्स्ट पोजीशन पे प्लॉट हो जाएगा। अब वैसे ही हम देख लेते हैं इसको, जस्ट थोड़ा सा स्पेस ज़्यादा रह गया था तो उसको स्पेस डिलीट किया हमने। अब वैसे ही हम सब प्लॉट कमांड का यूज़ लेते हैं, तो सब plot as it is copy करेंगे, इसकी पोजीशन हम दूसरी दे देंगे। तो पोजीशन दूसरी देने के लिए देखिए यहाँ पे टू लिख देंगे, यानी सेकंड पोजीशन पे अब प्लॉट होगा जो भी प्लॉट करेंगे। तो सेकंड पोजीशन पे हमें एक्स टू को प्लॉट करना है जो कि कोसाइन कंटिन्यूस वेव है, तो उसके लिए हम यूज़ लेंगे प्लॉट कमांड का। प्लॉट टी के रिस्पेक्ट में हम एक्स टू को प्लॉट कर रहे हैं, तो ये हमारे पास हो गया एक्स टू। अब इस वैसे ही हम वाई लेबल और एक्स लेबल और टाइटल तीनों को हम एज इट इज़ कॉपी करेंगे और यहाँ पे जस्ट कोसाइन वेव के अकॉर्डिंग हम चेंज कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए वाई लेवल के अंदर हम कोसाइन वेव चेंज कर रहे हैं और जो कंटिन्यूअस साइन था अब कोसाइन हो जाएगा। तो ये देखिए हमारे पास आ चुका है साइन और कोसाइन फंक्शन। अब इसको एक बार प्लॉट करके देख लेते हैं। तो प्लॉट करते ही हमारे पास देखिए एक साइन वेव आ गया है और एक कॉस वेव आ गया, दोनों कंटिन्यूअस सिग्नल है। हम चाहे तो डिस्क्रीट सिग्नल भी प्लॉट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम कंटिन्यूअस सिग्नल को ही साथ में देखते हैं एडिशन। तो चलिए अब इन दोनों का एडिशन को प्लॉट करना है। तो एडिशन प्लॉट करने के लिए हमें थर्ड पोजीशन पे प्लॉट करना है, तो उसके लिए सब प्लॉट कमांड यूज़ लेंगे एज इट इज़। तो एज इट इज़ कॉपी किया, यहाँ पे उसकी पोजीशन थर्ड कर दी।
अब यहाँ पे हमें प्लॉट करना है, तो प्लॉट अब मुझे एक्स थ्री करना है, तो हमें यहाँ पे एक्स थ्री चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमने एक्स थ्री चेंज कर दिया, प्लॉट कमांड को ही कॉपी करके एज इट इज़, और एक्स थ्री, एक्स थ्री के अंदर क्या हमारे पास addition of two continuous signal है। अब इसके अंदर हम लेबलिंग कर देंगे, तो लेबलिंग के लिए just as it is copy करेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद हम इसके अंदर चेंजेस करेंगे। ये हमारा टाइम एक्सेस है, ये हमारे पास वाई एक्सेस है, वो कॉस प्लस साइन, या इसको लिख सकते हैं साइन प्लस कॉस वेव है। और यहाँ पे जो टाइटल आएगा वो हमारे पास एडिशन आ जाएगा, एडिशन ऑफ कंटिन्यूअस वेव या कंटिन्यूअस सिग्नल। यहाँ पे हमने जस्ट दो ही सिग्नल लिया है, इसके अलावा हम कितने भी सिग्नल्स ले सकते हैं जिसका मुझे एडिशन करना हो। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो सिग्नल का ही एडिशन आएगा। तो यहाँ पे देखिए थर्ड पोजीशन के अंदर इन दोनों साइन प्लस कॉस वेव का वेवफॉर्म बना हुआ आ जाएगा और उसके अंदर एडिशन हो जाएगी। तो चलिए इसको रन करते हैं। तो जैसे ही रन किया यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे देखिए एम्पलीट्यूड इसका वन था और इसका भी वन था, और इसके अंदर जब एडिशन करेंगे तो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड आएगा वो हमारे पास टू आना चाहिए। तो ये ऑटोमेटिकली साइकिल चेंज हो गया है। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे वन था, यहाँ भी वन था, मैक्सिमम माइनस वन से वन तक, यहाँ भी माइनस वन से वन तक, यहाँ जीरो से टू तक आ गया है। यानी जो भी एडिशन हो रहा है वो जस्ट इसके एम्पलीट्यूड और इसके एम्पलीट्यूड के अकॉर्डिंग हो रहा है। और जो मेन सिग्नल बना है वो कंटिन्यूअस सिग्नल ही बना है। तो ऑलमोस्ट यहाँ पे सिर्फ वैल्यू चेंज होगी, बाकी कंटिन्यूटी मेंटेन रहेगी। इससे ये पता चलता है कि दो कंटिन्यूअस सिग्नल को अगर हमने ऐड किया तो हमारे पास जो आउटपुट में आएगा सिग्नल वो भी कंटिन्यूअस ही होगा, बट उसकी जो एम्पलीट्यूड है वो चेंज हो जाएगा, प्लस इसका जो टाइम ड्यूरेशन है वो भी चेंज होके आएगा। तो यहाँ पे देखिए टाइम जो इस है इसका इसका पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन पे आ रहा है, इसका पॉइंट ज़ीरो वन फाइव पे आएगा, और लेकिन इसका जो टाइम ड्यूरेशन है समवेयर अराउंड पॉइंट ज़ीरो वन वन या ज़ीरो वन टू पे आ रहा है। तो देखिए यहाँ पे इसका टाइम ड्यूरेशन अलग है, इसका टाइम ड्यूरेशन अलग है और इसका टाइम ड्यूरेशन अलग है। तो इस तरीके से हम दो सिग्नल का, दो कंटिन्यूअस सिग्नल का एडिशन कर सकते हैं। इसी तरीके से हम चाहें तो दो कंटिन्यूअस सिग्नल की जगह दो डिस्क्रीट सिग्नल्स को भी हम ऐड कर सकते हैं। तो इसी के अंदर अगर हम इसी को डिस्क्रीट सिग्नल देखना हो तो यहाँ पे हम डिस्क्रीट सिग्नल देख सकते हैं। बस उसके अंदर प्लॉट की जगह हमें सिर्फ स्टेम कमांड का यूज़ करना पड़ेगा। तो चलिए यहीं पे मैं अगर स्टेम कमांड का यूज़ लूँ सिर्फ इस वाले पोर्शन पे, यानी थर्ड पोजीशन पे, तो कैसा दिखता है वेवफॉर्म। तो चलिए मैं प्लॉट की जगह यहाँ पे सिर्फ थर्ड वाले पोजीशन पे ध्यान दीजिए, मैं थर्ड वाले पे सिर्फ स्टेम कमांड यूज़ कर रहा हूँ। तो स्टेम कमांड यूज़ किया और फिर रन किया हमने। तो रन करते हैं, ये देखिए हमारे पास इस तरह से हमारे पास डिस्क्रीट सिग्नल बने हुए आ गए। बट हमारा एम है कंटिन्यूअस सिग्नल को प्लॉट करना, तो हम स्टेम कमांड का यूज़ नहीं लेंगे, हम प्लॉट कमांड का ही यूज़ में लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे प्लॉट चेंज कर देते हैं और फिर रन करते हैं। तो ये देखिए हमारे पास इस तरीके से आ जाएगा। तो कंटिन्यूअस साइन वेव आया, ये कंटिन्यूअस कोसाइन वेव आया और ये addition of two continuous signals आ गए जो साइन एंड कॉस वेव दोनों का एडिशन है। तो यहाँ पे देखिए वाई एक्सिस के अंदर साइन प्लस कॉस वेव है, ये कोसाइन वेव है और ये साइन वेव है। तो चलिए इस तरीके से हम दो कंटिन्यूअस सिग्नल को या दो डिस्क्रीट सिग्नल को भी ऐड कर सकते हैं। तो होपफुली ये वीडियो आप लोगों को समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.